हेलो दोस्तों, मैं nikhil gupta स्वागत करता हूं आपका इस वीडियो में, जिसमें हम लोग बहुत ही खास टॉपिक डिस्कस करेंगे जो कि है limit point of a sequence. ये खास इसलिए भी है क्योंकि ये इससे भी ज्यादा खास टॉपिक से कनेक्टेड है जो कि है लिमिट ऑफ अ सीक्वेंस, और लिमिट ऑफ अ सीक्वेंस उससे और भी ज्यादा खास टॉपिक से कनेक्टेड होता है जो कि है कन्वर्जेंट सीक्वेंस से। तो अल्टीमेटली यहां से शुरुआत है खास खास टॉपिक्स की। तो शुरू करेंगे। यहां पर डेफिनेशन है, थोड़ा ध्यान से पढ़ेंगे, थोड़ा कंफ्यूजिंग होता है स्टूडेंट्स के लिए, लेकिन मेरी पूरी कोशिश है कि लास्ट तक आप पूरी तरीके से समझ जाओगे कि होता क्या है limit point of a sequence, feel हो जाएगा आपको। और limit point of a sequence और लिमिट में डिफरेंस भी फील हो जाएगा आपको जब हम लिमिट पढ़ेंगे तो। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो डेफिनेशन देखें। Let a n be a sequence of real numbers and alpha belongs to R. We say alpha is a limit point of sequence a n if every neighbourhood of alpha contains infinite terms of the sequence a n. पहली बात तो नोटिस करने वाली यह है कि अल्फा कोई भी रियल नंबर होगा, जरूरी नहीं है वो अल्फा जिसको हम limit point जानना चाह रहे हैं, limit point बना रहे हैं सीक्वेंस का, वो सीक्वेंस का ही कोई टर्म बन रहा हो, ये कोई जरूरी नहीं है, अलग भी हो सकता है। कोई भी रैंडम रियल नंबर है, ये random real number limit point कब बोला जाएगा? जब उस रैंडम रियल नंबर के नेबरहुड में उस सीक्वेंस के इनफाइनाइट टर्म्स आ रहे हो, तो फिर उसको limit point बोलेंगे। मतलब ये तो रैंडम रियल नंबर है कोई, ये रैंडम रियल नंबर है, यहां पर अल्फा, इसके नेबरहुड में चेक करेंगे हम, इसके नेबरहुड में इस सीक्वेंस के इनफाइनाइट टर्म्स आ रहे हैं क्या? आ रहे हैं, तो फिर ये इस सीक्वेंस के लिए limit point है, अदरवाइज नहीं है। बस इतनी सी बात है, सिंपल। ठीक है, इसी को मैथमेटिकली लिखा हुआ है, ध्यान से देखेंगे, अभी समझेंगे और एग्जाम्पल से भी एक बार ध्यान से देखिए। For every delta is greater than zero, कोई भी पॉजिटिव रियल नंबर के लिए डेल्टा, ए एन बिलोंग करेगा नेबरहुड ऑफ डेल्टा, ये नेबरहुड ही होता है, अल्फा माइनस डेल्टा से अल्फा प्लस डेल्टा, अल्फा का डेल्टा नेबरहुड है ये, तो ए एन, ए एन मतलब सीक्वेंस का कोई टर्म, एंथ टर्म, कोई भी टर्म बिलोंग करेगा इसके नेबरहुड से for infinite values of n. N की इनफाइनाइट वैल्यूज के लिए ये इससे बिलोंग करेगा, मतलब इनफाइनाइट टर्म्स एन की इनफाइनाइट वैल्यूज के लिए ए एन इससे बिलोंग करे, मतलब एन की इनफाइनाइट वैल्यूज लेंगे तो ए एन भी इनफाइनाइट आएंगे, मतलब infinite terms of sequence belong कर जाएगी इसके नेबरहुड में, भले ही डेल्टा कितना ही छोटा लो कितना ही बड़ा लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, हर एक डेल्टा नेबरहुड में ए एन बिलोंग करेगा इससे इनफाइनाइट वैल्यूज के लिए। तो ये मैथमेटिकल बात लिखी हुई है, इस चार लाइनों को समराइज करते हुए लिखा हुआ है, सेम बात है दोनों की दोनों, ठीक है। अब थोड़ा सा दो एग्जाम्पल से समझते हैं कि limit point किस किस तरह का आ सकता है। दो पैटर्न से निकल सकता है limit point, बहुत ही खास पैटर्न्स हैं, ध्यान से देखें। मैं दो एग्जाम्पल्स ले रहा हूं। एग्जाम्पल नंबर वन, सबसे पहले एक आसान सा एग्जाम्पल, माइनस वन की पावर एन, मान लो ए एन हमारा ये है, माइनस वन की पावर एन, क्या बनेगा ये? अगर इसको थोड़ा सा खोले हम तो ये क्या बनेगा, पहले एन की वैल्यू वन रखोगे तो माइनस वन की पावर वन, माइनस वन ही आएगा। सेकेंड टर्म ए टू कितना बनेगा, माइनस वन की पावर टू प्लस वन आएगा। ए थ्री माइनस वन की power three minus one, minus one की पावर फोर प्लस वन। ये इसी तरह से चलेगा। मेरे ख्याल से आपको ये बात तो क्लियर हो रही होगी कि इस Sequence में सिर्फ दो ही, इस Sequence के रेंज सेट में, रेंज सेट बोलना चाहिए, रेंज सेट में सिर्फ दो ही टर्म्स आएंगे, माइनस वन और प्लस वन। रेंज सेट में सिर्फ दो ही नंबर्स हैं, माइनस वन और प्लस वन। तो इसका limit point निकल सकता है क्या? ध्यान से देखें, आप नोटिस करो कि अगर मैं माइनस वन की बात करूं तो अल्फा की वैल्यू अगर माइनस वन लूं मैं, तो माइनस वन के नेबरहुड में, माइनस वन के नेबरहुड में इनफाइनाइट टर्म्स आ रही है इसकी। कैसे आ रही है? देखो, first term, third term, then fifth term, then seventh term, सारी odd terms, odd number of terms जो भी बन रही हैं वो सभी माइनस वन ही आ रही है। तो सारी की सारी ऑड टर्म्स जितनी भी बन रही है वो माइनस वन के नेबरहुड में ही आ गई ना एक तरीके से। भाई माइनस वन यहां पर है और एक प्लस वन यहां पर है। हम चेक करना चाह रहे हैं कि ये दोनों इसका limit point है क्या, फर्स्ट वाले का इसका limit point इन दोनों में से कोई है क्या। तो माइनस वन को चेक करें तो माइनस वन के नेबरहुड में इनफाइनाइट टर्म्स आ रही है ना, माइनस वन के नेबरहुड में माइनस वन खुद तो है ही, तो खुद ही ये इनफाइनाइट बार आ रहा है, सारे के सारे ऑड प्लेसेस पे वही आ रहा है, तो सारे के सारे ऑड प्लेसेस पे आ रहा है मतलब इनफाइनाइट बार आ रहा है माइनस वन। तो इसके नेबरहुड में इनफाइनाइट वैल्यूज हो गई इस Sequence की, इनफाइनाइट टर्म्स एग्जिस्ट कर गई इस Sequence की, इसका मतलब ये तो limit point हो गई। साथ में प्लस वन भी सेम टू सेम सिचुएशन के साथ, प्लस वन के भी नेबरहुड में इनफाइनाइट टर्म्स आ रही है Sequence की। क्यों आ रही है? क्योंकि आप सेकंड टर्म देख लो, वो भी इसके नेबरहुड में ही है, वन वन इस वन वन के नेबरहुड में ही मिलेगा। फोर्थ टर्म देख लो प्लस वन, वो भी वन के नेबरहुड में ही है। सिक्स्थ टर्म देख लो, एट्थ टर्म देख लो, सारी की सारी इवन टर्म्स वो इसके नेबरहुड में आएंगी, सारी की सारी ऑड टर्म्स इसके नेबरहुड में आएगी। तो इसके नेबरहुड में भी इनफाइनाइट टर्म्स हो गई, इसके नेबरहुड में भी इनफाइनाइट टर्म्स हो गई, तो दोनों के दोनों limit points हैं यहां पर। तो आप यहां पर लिखोगे minus one and one are limit points दोनों के दोनों limit points हैं इस पर्टिकुलर Sequence के लिए। तो एक से ज्यादा limit points भी हो सकते हैं, ये बात क्लियर हुई अपने को, है ना। बहुत ही काम की बात थी ये। अब यहां पर एक कंक्लूजन निकलेगा, वो मैं अभी बताऊंगा। एक छोटा सा और मैं लेता हूं एग्जाम्पल, उसके बाद फिर कंक्लूड करेंगे उसको, है ना। एक एग्जाम्पल सेकंड नंबर, हम सबका फेवरेट वन अपॉन एन, हमने बहुत जगह इस्तेमाल किया है पीछे के लेक्चर्स में भी। वन अपॉन एन, इसको अगर खोलें तो सबसे पहले एन की वैल्यू वन रखेंगे तो वन अपॉन वन, टू रखेंगे तो वन अपॉन टू, थ्री रखेंगे तो वन अपॉन थ्री, इस तरह से चलते जाएंगे, ये Sequence बढ़ती चली जाएगी। पहली बात तो ये साइन लगाना जरूरी नहीं है राइट साइड में, है ना, ये है साइन मेन, तो राइट साइड वाला कुछ लोग लगाते हैं, कुछ लोग नहीं लगाते हैं, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। दूसरी बात, ये जो Sequence बन रही है उसमें ऐसा कोई टर्म दिख रहा है क्या जिसमें इनफाइनाइट एलिमेंट्स कवर हो? आप ध्यान से नोटिस करोगे, ये हमने बहुत बार किया ये एग्जाम्पल। जब हमने limit point पढ़ा था सेट्स के लिए, Point Set Topology में real analysis के, उसमें हमने डिस्कस किया था कि जीरो इसका limit point आएगा सेट का। तो ध्यान से देखें, यहां पर कोई एलिमेंट रिपीट नहीं हो रहा, यहां बहुत सारे एलिमेंट्स रिपीट हो रहे थे, ये दो ही एलिमेंट्स बार बार रिपीट हो रहे थे, तो ये एक अलग केस है। एक दूसरा केस लिया मैंने जिसमें कोई एलिमेंट रिपीट ही नहीं हो रहा एक भी बार। तो अगर ऐसा केस आ रहा है तो देखो आप कि इसका कोई limit point बन सकता है क्या। अगर हम जीरो की बात करें तो जीरो इसका limit point बन सकता है, क्योंकि वन अपॉन वन यहां से शुरू होगा, ये वन अपॉन टू, और ये यूं चलते जाएंगे चलते जाएंगे और जीरो के नेबरहुड में इनफाइनाइट टर्म्स कवर होंगी इसकी, इनफाइनाइट टर्म्स कवर होंगी इसकी। ये हमने बहुत डिटेल में डिस्कस किया था। आपको अगर वो वीडियो देखना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, या फिर point set topology real analysis की देख लो आप प्लेलिस्ट में, उसमें limit point के लिए एक प्रॉपर वीडियो बनाया हुआ है, बहुत सारे एग्जाम्पल्स भी उसमें हैं, आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। और मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप वो जरूर देखें, तो आपको ये टॉपिक बेहतर समझ में आएगा, वरना इसमें थोड़ी सी परेशानी होगी, क्योंकि यहां पर उस limit point की सख्त आवश्यकता है। जो इसका रेंज सेट बनेगा उस रेंज सेट का limit point Sequence का limit point बन जाता है बहुत बार। तो दो केस में limit point होते हैं, यहां पर जीरो इसका limit point है, एक सिंगल limit point आ रहा है, तो आप यहां पर लिख दोगे zero is limit point, zero is limit point. मैं एक बार तो लिख देता हूं, मैं ये लाइन एक्चुअली समझाना चाह रहा हूं, इसके लिए मैंने ये दो एग्जाम्पल्स लिए हैं। एग्जाम्पल्स मैं अभी और लूंगा, मेन ये दो लाइंस तीन लाइन समझाने के लिए ये दो एग्जाम्पल्स लिए हैं, ध्यान से देखो आप। Alpha belongs to R is a limit point of a sequence A N if, अगर ये limit point है, ये limit point होगा यदि either it repeat itself in the sequence infinite times, या तो वो रिपीट करे अपने आप को इनफाइनाइट बार, जैसे ये केस हुआ जिसमें माइनस वन और प्लस वन दोनों के दोनों इनफाइनाइट बार रिपीट कर रहे हैं। जरूरी नहीं है दो वैल्यूज रिपीट करें, हो सकता है एक ही वैल्यू रिपीट कर रही हो, बाकी वैल्यूज अलग हो, या हो सकता है कि दो से ज्यादा वैल्यूज बार बार रिपीट हो रही हो इनफाइनाइट टाइम्स। तो जो भी वैल्यू इनफाइनाइट टाइम रिपीट होगी, एक तो वो limit point बन जाएगा। दूसरी बात, It is a limit point of range set of A N. ये जो रेंज सेट हमने बनाया, यही है रेंज सेट, इसके लिए तो यही रेंज सेट होगा क्योंकि इसमें कोई रिपीट नहीं हो रहा। इसके लिए क्या है रेंज सेट, इसका रेंज सेट तो केवल माइनस वन कॉमा वन है क्योंकि सेट में कुछ रिपीट नहीं लगते, तो यहाँ अलग अलग करके जो भी बच रहे हैं वो यहाँ लिख लिए। इसके लिए रेंज सेट ये है, इसका रेंज सेट ये है। तो या तो रिपीट कर रहा हो इनफाइनाइट टाइम्स तो limit point हम तुरंत देख के बता सकते हैं, या फिर आपके पास रेंज सेट है तो उसका कोई limit point आ रहा हो। यहां पर इस रेंज सेट का limit point आ रहा है, सबका आए ये जरूरी नहीं है, इस पर्टिकुलर रेंज सेट का limit point आ रहा है जो कि है जीरो, तो वो limit point of sequence बन जाएगा। तो यहां पर zero is limit point of sequence A N as well as limit point of range set also. ठीक है, ये मेन बात थी बताने लायक कि दो केसेस में limit point निकलते हैं, दो तरह से limit points निकलते हैं। एक तो ये कि कोई पर्टिकुलर पॉइंट इनफाइनाइट बार रिपीट हो रहा हो Sequence में, तो वो limit point है, आंख बंद करके आप लिख दो। दूसरी बात, अगर कोई पॉइंट उसके रेंज सेट का limit point बन रहा है तो वही पॉइंट फिर Sequence का limit point भी होता है, क्योंकि रेंज सेट के limit point की क्या कंडीशन होती है, हमने पढ़ा था Point Set Topology में कि रेंज सेट के लिए limit point की ये कंडीशन होती है कि उसके नेबरहुड में उस सेट के इनफाइनाइट टर्म्स कवर हो जाने चाहिए। तो यही अगर रेंज सेट है तो यही तो Sequence की टर्म्स हैं, तो वो भी इनफाइनाइट आ गई यहां पर, तो इसका मतलब वो limit point बन जाएगा Sequence का। तो ये बहुत ध्यान देनी है दोनों बातें। एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं और लेता हूं जिसमें मैं कुछ खास बताना चाह रहा हूं आपको। बहुत छोटा सा ही एग्जाम्पल है, बहुत ही छोटा है। एग्जाम्पल नंबर थ्री करके ले लेते हैं अपन उसको, वन टू थ्री, और फिर और आगे बढ़ेंगे अपन, है ना। थर्ड एग्जाम्पल है एन, सिंपल Sequence ले लिया मैंने, एन एन ले लिया तो आप इसको खोलें, अगर वन रखोगे तो वन आएगा, टू रखोगे टू आएगा, थ्री रखोगे थ्री आएगा, इस तरह से चलता जाएगा। तो ये Sequence आ गई। इसमें कोई भी टर्म रिपीट कर रहा है क्या? नहीं करेगा, सबके सब अलग अलग टर्म्स हैं, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, सारे नेचुरल नंबर्स ही आ जाएंगे बल्कि कहना चाहिए। ठीक है, तो कुछ रिपीट तो नहीं करेगा। रिपीट अगर नहीं करे तो दूसरी चीज देखो कि भाई इसका जो रेंज सेट आ रहा है यही रेंज सेट है, क्योंकि कुछ रिपीट ही नहीं कर रहा, तो पूरा का पूरा यही सेट रेंज सेट माना जाएगा। रेंज सेट का कोई limit point है क्या? इसका कोई limit point नहीं होगा, क्योंकि नेचुरल नंबर्स का कोई limit point नहीं होता। नेचुरल नंबर्स एक दूसरे से बहुत ज्यादा दूरी पर होते हैं, तो उसके नेबरहुड में, किसी के भी नेबरहुड में इनफाइनाइट टर्म्स कवर नहीं हो पाते हैं इसके, तो इसका कोई limit point नहीं होगा। तो यहां आप लिखोगे no limit point of this sequence.
तो ऐसा हो सकता है एक भी limit point नहीं हो, हो सकता है एक limit point आए, हो सकता है एक से ज्यादा, दो या दो से भी ज्यादा लिमिट पॉइंट्स आए। कुछ फिक्स नहीं है लिमिट पॉइंट्स के लिए। बस ये बात तय है कि limit point हम उसको बोलेंगे जिसके नेबरहुड में उस Sequence के इनफाइनाइट टर्म्स मिल रहे हो। बस इतनी सी डेफिनेशन है। नेबरहुड छोटा भी हो सकता है, नेबरहुड बड़ा भी हो सकता है, वो चॉइस है। हर नेबरहुड में इनफाइनाइट टर्म्स मिलने चाहिए, छोटे से छोटा नेबरहुड भी लो तो उसमें भी इनफाइनाइट टर्म्स मिलनी चाहिए। ये है कंडीशन। बहुत ही खास डेफिनेशन है, आपको फील करनी होगी ये, तब आपको मजा आएगा आगे लिमिट पढ़ने में। ठीक है, तो मेरे ख्याल से अभी तक समझ आ गई होगी आपको। बाकी हम और एग्जाम्पल्स लेंगे अभी, चौथा पांचवा छठा और आगे के एग्जाम्पल्स लेंगे। पहले ये एक खास थ्योरम समझ लेते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम है b w theorem. आपने कहीं ना कहीं सुना होगा इसका नाम, और कई सारी b w theorems होती हैं Sequence of real numbers वाले टॉपिक में। तो Sequence पढ़ रहे हो तो b w theorem के कई सारे स्टेटमेंट्स हैं, मतलब बी डब्ल्यू ने कई सारी थ्योरम्स दी है उसके लिए। क्या है, पहले दो स्टेटमेंट्स यहाँ खास मैं पढ़ देता हूँ, उसको समझाने की कोशिश करूंगा, फिर हम आगे बढ़ेंगे। मैं एक काम करता हूँ, मैं ये तीनों एग्जाम्पल्स पहले मिटा देता हूँ क्योंकि थोड़ा समझाना पड़ेगा इसको। देखिए देखिए शुरू करते हैं। पहली लाइन देखो, इसकी ध्यान से देखें। Every bounded sequence has at least one limit point. हर बाउंडेड Sequence के पास कम से कम एक limit point तो होगा ही होगा। क्यों होगा देखते हैं। बाउंडेड Sequence है तो मैं यहां लिखता हूं, बना के दिखाता हूं मैं आपको। बाउंडेड अगर Sequence है तो दो पॉसिबिलिटीज है, या तो उसका रेंज सेट, या तो रेंज सेट उसका फाइनाइट आएगा। बाउंडेड Sequence है मतलब यहां से यहां तक ही जाएगी, तो उसका रेंज सेट अगर आप निकालो तो रेंज सेट किसी का भी, इसी का नहीं, बाउंडेड ही नहीं, रेंज सेट तो किसी का भी या तो फाइनाइट आएगा या इनफाइनाइट आएगा, दो ही तो पॉसिबिलिटी है। तो फाइनाइट आएगा या फिर रेंज सेट इनफाइनाइट आएगा, ठीक है, या तो फाइनाइट या इनफाइनाइट। अब फाइनाइट अगर रेंज सेट आया, ध्यान से समझें इस बात को, अगर रेंज सेट फाइनाइट है किसी भी Sequence का, इन जनरल बाउंडेड को छोड़ो आप, तो किसी भी Sequence का रेंज सेट अगर फाइनाइट है तो इसका मतलब यह है कि कोई ना कोई एक ऐसी वैल्यू है जो इनफाइनाइट बार रिपीट हो रही है, तभी रेंज सेट फाइनाइट आया है। जैसे हमने अभी देखा था ना माइनस वन की पावर एन वाले में, उसमें minus one plus one minus one plus one इस तरह से चल रहा था, तो ये रेंज सेट इसका फाइनाइट था, दो ही वैल्यूज थी रेंज सेट में, माइनस वन और प्लस वन। तो रेंज सेट अगर फाइनाइट है इसका मतलब ये है कोई ना कोई कम से कम एक वैल्यू ऐसी है जो इनफाइनाइट बार रिपीट कर रही है। एक से ज्यादा वैल्यूज भी ऐसी हो सकती हैं जो इनफाइनाइट टाइम्स रिपीट कर रही हो, लेकिन कम से कम एक वैल्यू ऐसी जरूर होगी जो इनफाइनाइट बार रिपीट कर रही हो। उसका रीजन बस ये है क्योंकि Sequence में इनफाइनाइट टर्म्स हो रहे हैं, जबकि उसके रेंज सेट में फाइनाइट टर्म्स आ रहे हैं। ऐसा तो हो ही नहीं सकता ना, इनफाइनाइट टर्म्स आने चाहिए।
इनफाइनाइट टर्म्स नहीं आ रहे, इसका मतलब कोई टर्म बार बार रिपीट कर रहा है, इसलिए वो फाइनाइट बन जा रहे हैं सेट के फॉर्म में लिखने के बाद में, क्योंकि सेट में रिपीटेशन लिखते नहीं है हम लोग, इसलिए। तो अगर रेंज सेट फाइनाइट है, इसका मतलब कोई ना कोई रिपीट कर ही रहा होगा, इसका मतलब limit point तो आ गया। जो रिपीट कर रहा है, जो रिपीट कर रहा है वही तो limit point है, जो रिपीट कर रहा है वही limit point हो गया, क्योंकि वो इनफाइनाइट बार आ गया तो उसके नेबरहुड में इनफाइनाइट पॉइंट्स मिल गए, तो उसका तो केस सॉल्व कि भाई Bounded Sequence है तो रेंज सेट फाइनाइट होगा या इनफाइनाइट होगा। रेंज सेट अगर फाइनाइट हुआ तो इसका मतलब limit point आ जाएगा, जो भी रिपीट कर रहा है वही limit point माना जाएगा। अगर रेंज सेट इनफाइनाइट हुआ, रेंज सेट इनफाइनाइट होने पर Bounded Sequence में आपको फिर भी limit point मिलेगा। क्यों? क्योंकि b w theorem for sets आपने अगर पढ़ी हो, b w theorem for sequence है तो सेट्स के लिए b w theorem अगर आपने पढ़ी हो तो इनफाइनाइट Bounded Set में एक limit point जरूर होता है। भाई ये रेंज सेट इनफाइनाइट है, साथ में क्या दे रखा है बाउंडेड, तो infinite bounded sequence, bounded set sorry, ये मैं, अ, b w theorem का स्टेटमेंट लिख रहा हूं जो सेट्स के लिए है, है ना। Infinite bounded set always has a limit point. Infinite bounded set के पास हमेशा एक limit point तो होगा ही। ये भी हटा देता हूं मैं, ऑलवेज हैव limit point, ये है बात, ठीक है। तो इसका मतलब यहां भी limit point हो गया। तो अगर Bounded Sequence है तो हर सिचुएशन में limit point आ रहा है उसके पास, भले ही वो इनफाइनाइट बार रिपीट करते हुए आ रहा हो, भले ही वो इनफाइनाइट सेट होने के कारण और बाउंडेड होने के कारण limit point मिल रहा हो, दोनों ही सिचुएशन में हमें तो limit point मिलेगा ही। तो आप नोटिस करोगे ये बहुत ऑब्वियस स्टेटमेंट है देखा जाए तो, अगर इसकी गहराई में समझो तो कुछ हमने प्रूव नहीं किया, सिर्फ सोचा है कि भाई क्या-क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है और उस पॉसिबिलिटी में क्या-क्या रिजल्ट बन सकते हैं। तो हमेशा हमें ये समझ में आ गया कि limit point तो मिल ही रहा है। तो ये बहुत ऑब्वियस स्टेटमेंट हो गया, कहने को बहुत बड़ी सी थ्योरम है ये b w theorem, लेकिन आप नोटिस करोगे बहुत सिंपल में आप इसको समझ सकते हो। दूसरा देखो, ये थोड़ा सा समझने में भारी पड़ता है लेकिन है बहुत ऑब्वियस चीज, ये भी ध्यान से समझेंगे, बहुत काम की चीज है ये भी। If a sequence has more than one limit point, it can not monotone, it can not be monotonic. That is a monotonic sequence can have at most one limit point. अगर Sequence मोनोटोनिक है, मोनोटोनिक में दोनों तरह की आती है, या तो इंक्रीजिंग हो जाएगी या फिर डिक्रीजिंग हो जाएगी। तो इंक्रीजिंग Sequence हो भले ही डिक्रीजिंग Sequence हो, दोनों ही सिचुएशन में एक से ज्यादा limit point नहीं हो सकता।
मैक्सिमम एक limit point होगा, हो सकता है ना भी हो, लेकिन होगा तो मैक्सिमम एक होगा, एक से ज्यादा नहीं होगा, ये कहना चाह रहा है। If a sequence has more than one limit point, it can not be monotonic. That is a monotonic sequence can have at most one limit point. इसका लॉजिक क्या है, थोड़ा सा इसको गहराई में समझना पड़ेगा, तब जाकर के लॉजिक समझ में आएगा। ध्यान से देखो आप, Monotonic Sequence है, मैं नंबर लाइन के हिसाब से समझाने की कोशिश करता हूं। Monotonic Sequence है तो इसका मतलब है या तो इंक्रीज कर रही होगी या डिक्रीज कर रही होगी। मैं इंक्रीजिंग का एग्जाम्पल ले रहा हूं अभी फिलहाल। मान लो Sequence इंक्रीज कर रही है, बढ़ते जा रही है वैल्यूज, एन की वैल्यू वन रखी तो कुछ वैल्यू आई, टू रखी तो और बढ़ी, थ्री रखी तो और बड़ी वैल्यू, ए फोर और बड़ा आया, ए फाइव और बड़ा आया। मान लो दो limit point आ रहे हैं, Monotonic Sequence है, लेकिन मान लो एक बार के लिए कि दो limit point आ रहे हैं। मान लो ये अल्फा पॉइंट है एक तो limit point, और एक ये बीटा पॉइंट आ रहा है। अच्छा, दो limit point हुए, इसका मतलब क्या हुआ, अगर अल्फा limit point है तो इसके नेबरहुड में इनफाइनाइट टर्म्स होंगे, इनफाइनाइट टर्म्स ऑफ Sequence. इसके नेबरहुड में भी इनफाइनाइट टर्म्स ऑफ Sequence होंगे और इसके नेबरहुड में भी इनफाइनाइट टर्म्स ऑफ Sequence होंगे, ठीक है। दोनों के नेबरहुड में इनफाइनाइट टर्म्स ऑफ Sequence होंगे तभी वो limit point माने जा सकते हैं, अदरवाइज नहीं माने जा सकते, ठीक है। चलिए अब ध्यान से देखें आप, वैल्यूज बढ़ती जा रही है Sequence की, है ना, मतलब इंक्रीजिंग में है Sequence, इंक्रीजिंग ऑर्डर में, तो ये Sequence की वैल्यूज यूं चल रही हैं। आप सोच के देखो, अगर इनफाइनाइट वैल्यूज यहां पर ही कवर हो गई, समझना बात को, इनफाइनाइट वैल्यूज यहां पर ही कवर हो गई, इसके नेबरहुड में इनफाइनाइट वैल्यूज हैं, तो आप ये कैसे जस्टिफाई करोगे कि इसके नेबरहुड में यहां से वैल्यू शुरू हो रही है? आप समझ पा रहे हो बात को? इनफाइनाइट वैल्यूज यहां पर कवर हो गई, मान लो एक लाख वैल्यूज हैं जो इसके नेबरहुड में आ रही है, ये शुरू ही एक लाख एक से हो रहा है, ये शुरू ही एक लाख एक से हो रहा है, हो गया क्या एक लाख एक, दस लाख एक हो गया तो एक लाख एक ही कर लेते हैं, सुंदर लगता है ज्यादा। चलो ये शुरू ही मान लो एक लाख एक वे नंबर से हो रहा है, मतलब A one zero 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 one है ये, इस नंबर की टर्म यहां से शुरू हो रही है, तो इसका मतलब एक लाख टर्म्स पहले हैं इसके, तो एक लाख टर्म्स अगर पहले हैं तो वो तो इनफाइनाइट कहां से हो गई, फिर फाइनाइट ही हुई, तो इसके नेबरहुड में तो फाइनाइट टर्म्स ही आ पाएंगे। अगर एक लाख टर्म्स यहां तक हैं तो उसके बाद से अगर बीटा के लिए टर्म्स शुरू हो रही हैं तो आप समझना इस बात को कि अगर यहां पर आप इनफाइनाइट टर्म्स ले रहे हो तो इनफाइनाइट के जस्ट आगे वाली टर्म कैसे जस्टिफाई करोगे कि इनफाइनाइट के बाद में कौन से नंबर की टर्म आ रही है। ये आपको पता है कि हजार टर्म्स अगर यहां है तो एक हजार एक भी आएंगी बाद में, लेकिन अगर आपने ये बोल दिया कि इससे पहले हजार टर्म्स हैं तो वो इनफाइनाइट नहीं हुआ ना, वो तो फाइनाइट हो गया। तो अगर इसके नेबरहुड में इनफाइनाइट टर्म्स आ रहे हैं तो फिर इनफाइनाइट के आगे वाला टर्म कौन से नंबर पे है वो आप जस्टिफाई नहीं कर पाओगे। तो बीटा के नेबरहुड में इनफाइनाइट टर्म्स आएंगे कहां से?
आगे वाले टर्म ही नहीं बता पाओगे आप कौन सा आ रहा है, तो आप ये बता ही नहीं पाओगे कि बीटा के नेबरहुड में इनफाइनाइट टर्म्स आ रहे हैं अगर इंक्रीजिंग Sequence है तो। अगर इंक्रीजिंग नहीं है तब आ सकता है। तब कैसे आ सकता है, मान लो ऐसा Sequence होता, मैं जो दो एग्जांपल्स लिया था पीछे उन्हीं को मिक्स करके एक Sequence बना रहा हूं, देखो कैसे। मान लो minus one comma one comma minus one comma one by two comma minus one comma one by three comma minus one comma one by four comma, इस तरह से Sequence बना देता मैं। तो यहाँ नोटिस करोगे आप कि एक तो माइनस वन है जो हर बार रिपीट हो रहा है ऑड नंबर ऑफ टाइम पे, तो माइनस वन तो इसका limit point आ ही गया। दूसरी बात, ये जो हमारे पास आ रही है वैल्यूज इवन नंबर पे, उन सब का limit point हमने देखा था जीरो आता है, तो इस Sequence के दो limit point आ गए, एक तो माइनस वन और एक जीरो। लेकिन ये Sequence इंक्रीजिंग नहीं कह सकते आप, ना डिक्रीजिंग कह सकते हो, मोनोटॉनिक नहीं है क्योंकि इसके ऑड पे, ऑड प्लेसेस पे तो सेम वैल्यू रिपीट हो रही है, ठीक है। तो ये ऐसी सिचुएशन में एक से ज्यादा limit point आ सकता है, ऐसे में नहीं आ सकता। एक और मैं छोटा सा और यहां पर समझाने की कोशिश करता हूं क्योंकि ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड बात है, फील नहीं होता इजीली। मान लो यहां पर इनफाइनाइट टर्म्स हैं, यहां भी इनफाइनाइट टर्म्स हैं, दोनों limit points हैं, ठीक है। तो इसके अंदर कोई एक टर्म आ रही होगी, इसके नेबरहुड में कोई ना कोई एक टर्म होगी, मान लो वो 350 नंबर की टर्म है जो इसके नेबरहुड में आ रहा है, अल्फा के नेबरहुड में ए 350 आ रही है, 350 टर्म मिल रही है हमारे को इसमें, ठीक है। इसके नेबरहुड में भी कोई ना कोई टर्म तो मिल ही रही होगी ना, Sequence की इनफाइनाइट टर्म्स हैं, कोई ना कोई एक टर्म यहां पर मिल रही होगी। मान लो इसके नेबरहुड में आपको मिल रही है ए two three four seven, two three four seventh term इसके नेबरहुड में मिल रही है यहां पर, ये ये वाली टर्म है। अब ध्यान से समझने की कोशिश करना आप, ठीक है। ये इसके नेबरहुड में मिल रही है, मतलब कोई तो मिलेगी भाई, कोई तो टर्म यहां पर भी होगी Sequence की, कौन से नंबर की होगी वो आपने मान लो नंबर यहां लिख दिया, तो जैसे ही आपने ये नंबर लिखा आपने ये साबित कर दिया कि इससे पहले तो फाइनाइट टर्म्स है, इनफाइनाइट है ही नहीं। आप समझ रहे हो बात को? अगर आप ये लिख ही नहीं पा रहे कि ये कौन से नंबर की टर्म है, इसके साथ में इसके नेबरहुड में एक भी टर्म अगर आपने बता दी कि ये इस नंबर की टर्म इसके नेबरहुड में है, तो फिर आपने इनडायरेक्टली ये बोल दिया कि उससे पहले की सभी, मतलब उससे पहले यहां तक की टोटल कितनी टर्म्स हैं, फाइनाइट टर्म्स हैं, और अगर इससे पहले टोटल फाइनाइट टर्म्स आ रही है तो अल्फा के नेबरहुड में इनफाइनाइट टर्म्स कैसे हो सकती है? तो इसका मतलब आप ये नंबर बता ही नहीं सकते कभी कि इस पॉइंट के नेबरहुड में कौन से नंबर की टर्म आ रही है Sequence की, ये कभी बता ही नहीं सकते। बताते ही पीछे के सारा फाइनाइट हो जाएगा, अल्फा के नेबरहुड में फाइनाइट टर्म्स आ जाएंगी, अल्फा limit point से हट जाएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर इंक्रीजिंग Sequence है तो दो limit point हो ही नहीं सकते कभी।
Monotonic Sequence में इंक्रीजिंग भी आ जाता है, डिक्रीजिंग भी आ जाता है। मैंने आपको केवल इंक्रीजिंग का बताया, सिमिलरली आप डिक्रीजिंग के लिए सोच सकते हो कि डिक्रीजिंग Sequence में भी दो limit point नहीं हो पाएंगे, ठीक है। तो ये बहुत ही खास पॉइंट्स थे। एक तो Bounded Sequence है जिसमें एक या एक से ज्यादा limit point होंगे, एटलीस्ट वन limit point. एक Monotonic Sequence है जिसमें एक या एक से कम limit point होंगे। तो अगर कोई Sequence Bounded और मोनोटोनिक दोनों है तो एग्जैक्ट एक limit point होगा ना। ये कहता है एक या एक से ज्यादा होना चाहिए, ये कहता है एक या एक से कम होना चाहिए, तो दोनों का कॉमन हिस्सा क्या आ जाएगा, एक limit point. बहुत ही खास स्टेटमेंट है ये भी कि Bounded और Monotonic Sequence है, दोनों है। अगर कोई Sequence Bounded Sequence भी है और Monotonic Sequence भी है तो एक limit point होगा 100%, एग्जैक्टली एक यूनिक limit point मिल जाएगा आपको उसमें, ठीक है। तो ये बेसिक आइडिया था limit point के बारे में। मैं कुछ एग्जाम्पल्स और लेता हूं, मेरे ख्याल से यहां तक आपको क्लियर हो गया होगा। कोई डाउट आए आपको तो नीचे कमेंट करके आप बता सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी हम लोग कुछ और एग्जाम्पल्स भी करते हैं ताकि आपको पता चले कि हम limit point कैसे कैसे निकाल सकते हैं अलग अलग सीक्वेंसेस में। देखिए मैंने 10 तक यहाँ पर एग्जाम्पल्स लिखे हैं, इससे पहले 3 एग्जाम्पल्स अपन ने कर लिए थे, इसलिए मैंने चौथे से शुरू किया है। यहाँ पर 3 जस्ट अपन ने अभी खत्म किए हैं, ठीक है। तो 4 से लेकर 10 तक अलग अलग तरह के एग्जाम्पल्स लिए हैं, ध्यान से देखेंगे आपको क्लियर हो जाएगा कि limit point किसको बोलते हैं, कैसे निकालते हैं। देखिए पहला वाला है, मतलब चौथा वाला है, जिसमें ए एन दे रखा है वन माइनस माइनस वन की पावर एन अपॉन एन। तो Sequence क्या बनेगी इससे, ये एनथ टर्म दे रखा है Sequence का, तो Sequence क्या बनेगी अगर इससे Sequence बनाना चाहे तो एन की वैल्यू 1 रखो, यहाँ 1 रखोगे तो ये बन जाएगा 1 माइनस माइनस वन अपॉन वन, माइनस वन अपॉन वन। मैं एक एक ऐसे करके देख लेता हूँ, उससे कंफर्टेबल हो जाएगा। एक एक टर्म निकाल लो, 2 रखो यहाँ पर तो 1 माइनस ये प्लस वन बन जाएगा, 1 upon two, 1 minus minus one upon three, फिर 1 माइनस वन अपॉन फोर, क्योंकि जब ये इवन होगा तो ये तो प्लस वन ही रहेगा और जब ऑड होगा तो ये माइनस वन आ जाएगा, उस तरह से चलता रहेगा ये। तो 1 minus minus one upon five and 1 minus one upon six, इस तरह से मतलब बढ़ते जाएंगे, ये Sequence की टर्म्स बनते जाएंगी। देखते हैं एक बार क्या बन रही है ये। अगर अपन ध्यान से देखें तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो 2 बन गई, और ये 1 माइनस वन बाई टू, ये वन बाई टू हो गया, ये minus minus plus one plus one by three, one plus one by three लिख लो, या फिर ऐसे समझ लो कि आ, इसको आप वन प्लस वन ही लिख लो, कंफर्टेबल हो जाएगा थोड़ा सा। इसको ऐसे रहने दो, है ना, ये ऐसे रहने दो, जल्दी दिखेगा आपको रिजल्ट जो है ना वो जो थोड़ा सा जल्दी दिखने लगेगा। ये 1 माइनस वन बाई टू ही रहने दो एक बार, इसको एक बार 1 प्लस वन बाई थ्री रहने दो, इसको एक बार 1 माइनस वन बाई फोर रहने दो, इसको एक बार 1 प्लस वन बाई फाइव रहने दो, और ये 1 माइनस वन बाई सिक्स, इसी तरह से मतलब आगे बढ़ते जाएंगे, ठीक है। अब चेक करते हैं भाई, पहली बात तो ये कि कोई भी रिपीट नहीं कर रहा। हमारे पास दो तरीके थे limit point निकालने के, या तो रेंज सेट फाइनाइट हो, रेंज सेट फाइनाइट हो तो जो रिपीट कर रहा है वही limit point हो जाएगा। यहाँ रेंज सेट फाइनाइट नहीं है, कोई भी रिपीट ही नहीं कर रहा क्योंकि, तो वो रेंज सेट इनफाइनाइट ही जाएगा, सौ परसेंट बात है। अब ऐसे केस में आपको limit point of this range set निकालना होता है, तो अगर इसको एक सेट मान लें हम रेंज सेट, तो इसका limit point हमें निकालना है। वो कैसे निकालेंगे? नंबर लाइन एक बार बना के देखते हैं, उससे थोड़ा कंफर्टेबल हो जाता है। ध्यान से देखें ये क्या है, पहले केवल इवन वाले को देखो, यहां पर यहां पर जो प्लस में चल रही है ना उसको थोड़ा ध्यान से देखो। One plus one, one plus one by three, फिर one plus one by five, फिर one plus one by seven आएगा। तो वन प्लस वन बाई बढ़ता ही जा रहा है, ये ये डिवाइड में जो है ना बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। कहां से शुरू हो रहा है? टू से, वन प्लस वन से। तो अगर इसको मार्किंग करो आप तो यहां मान लो माइनस वन है, यहां मान लो जीरो है, यहां मान लो वन है, यहां मान लो टू है। तो अगर मार्किंग के हिसाब से चलो तो शुरू यहां से हो रही है, उसके बाद one plus one by three जाएगा, यहां पर कहीं पर जाएगा, one plus one by three यहां कहीं होगा, उसके बाद one plus one by five यहां कहीं होगा, यहां कहीं होगा। आप नोटिस करोगे वन प्लस वन बाई कुछ भी हो, ये ten to the power ten भी है ना, तो वन से थोड़ा सा तो ज्यादा ही आएगा हमेशा। और एंड टर्म की बात करें, इनफाइनाइट टर्म्स तक ये चलता जाएगा, तो इसकी टेंडेंसी कहां तक जाने की होगी? One plus one by infinite तक जाने की टेंडेंसी होगी, जाएगा नहीं क्योंकि इनफाइनाइट कोई वैल्यू नहीं होती, तो इनफाइनाइट तक जाने की टेंडेंसी होगी, तो इसकी टेंडेंसी होगी टोटल वन तक जाने की, वन प्लस जीरो तक जाने की टेंडेंसी होगी इसकी। तो कहने का मतलब यह है कि वन के नेबरहुड में बहुत ज्यादा वैल्यूज मिलने वाली हैं सीक्वेंस की, इनफाइनाइट टर्म्स मिलने वाले हैं वन के नेबरहुड में। तो वन के नेबरहुड में अगर इनफाइनाइट टर्म्स मिलने वाले हैं तो इसका मतलब वन तो limit point होगा ही होगा। इस तरफ ही इनफाइनाइट टर्म्स मिल जाएंगे, लेफ्ट साइड की तो जरूरत नहीं है, राइट साइड में इनफाइनाइट टर्म्स मिल जाएंगे वन के नेबरहुड में। ठीक है, वो साफ साफ दिख रहा है कैसे मिलेंगे। जैसे ये जितना ज्यादा आप नीचे वैल्यू बढ़ाते जाओगे वन के उतना ही करीब हम आते जाएंगे, आते जाएंगे, आते जाएंगे, और वन के जस्ट पहले कौन आएगा ये आप बता ही नहीं सकते, क्योंकि जो वैल्यू आप बताओगे उससे बड़ी वैल्यू और यहां रखोगे तो और करीब आ जाओगे। तो इसका मतलब यह है कि वन के जितनी वैल्यूज यहां बढ़ाते जाओगे, जितने आगे के टर्म्स मिलते जाएंगे, वन के करीब जाते जाओगे आप। तो यहां से शुरू होकर के यहां तक जा रहे हैं और यहां पर गैदरिंग बहुत ज्यादा क्लोज होती जा रही है, इसलिए वन के नेबरहुड में इनफाइनाइट टर्म्स हमें मिल जाएंगे। तो वन तो एक limit point हो गया, ये कंफर्म बात हो गई। प्लस वाले से हमें ये समझ में आया, प्लस वाले पैटर्न से। माइनस वाला पैटर्न अलग ही चल रहा है तो उसको ध्यान से देखते हैं एक बार। One minus one by two से शुरू हो रहा है। One minus one by two का मतलब होता है वन बाई टू, मतलब ये शुरू यहां से होगा, ठीक है, वन बाई टू ये one minus one by four. आप ध्यान से देखो, वन में से बड़ा नंबर कम हो रहा है, वन में से वन बाई फोर कम हो रहा है, तो ये थ्री बाई फोर बढ़ रहा है ना, ये तो बढ़ता जा रहा है। वन में से वन बाई सिक्स ही कम हो रहा है इस बार तो, तो ये और बड़ा नंबर आएगा, ये कितना आएगा फाइव बाई सिक्स। तो ये इंक्रीजिंग होती जा रही है, तो बढ़ते बढ़ते मैक्सिमम कितना पहुंच सकता है ये one plus one by infinite तक, sorry minus one minus one by infinite तक पहुंचने की टेंडेंसी है, पहुंचेगा नहीं हालांकि, लेकिन पहुंचने की टेंडेंसी है इसकी one minus one by infinite तक की। तो उस केस में, उस केस में ये टेंडेंसी है इसकी वन माइनस जीरो मतलब वन तक पहुंचने की। तो वन के आसपास बहुत ही क्लोज, यहां से ये वैल्यूज इधर चलती जाएंगी और वन के इधर भी बहुत सारी वैल्यूज मिलती जाएंगी। तो अल्टीमेटली वन के लेफ्ट साइड में इनफाइनाइट टर्म्स भी मिल रही है और राइट साइड में भी इनफाइनाइट टर्म्स मिल रही है। तो केवल वन इसका limit point होगा और कोई पॉइंट limit point बन नहीं सकता इसका। सिर्फ वन के नेबरहुड में इनफाइनाइट टर्म्स मिल रही है और कोई पॉइंट limit point नहीं बनेगा इसका। तो इसका limit point कौन है? वन। बहुत ही बढ़िया एग्जाम्पल है, बहुत ही बढ़िया। तो कोई भी एग्जाम्पल आप करो इस तरह से, आप सिस्टमेटिकली लिख के देखो, शांति से ऑब्जर्व करो, आपको डायरेक्ट नहीं समझ में आ रहा, इनफाइनाइट वैल्यूज हैं अगर डिफरेंट डिफरेंट रिपीट नहीं कर रही है, तो नंबर लाइन पे ऑब्जर्वेशन लो उनका कि कहां जा रहा है ये, सोचो इसको कि कहां कहां मूवमेंट हो रहा है वैल्यूज का, उसके अकॉर्डिंग आप जज कर पाओगे लास्ट में कि limit point क्या बन पा रहा है। ठीक है, और एग्जांपल्स देखते हैं। फिफ्थ नंबर देखो, माइनस वन की पावर एन इंटू एन। ठीक है, मैं फिफ्थ इधर कर देता हूं, जगह नहीं है उधर। तो सबसे पहले एन की वैल्यू वन रखोगे तो माइनस वन आ जाएगा, टू रखोगे तो माइनस वन की पावर टू प्लस और ये टू हो जाएगा, थ्री रखोगे तो माइनस थ्री, फोर रखोगे तो प्लस का फोर, फाइव रखोगे तो माइनस फाइव, सिक्स रखोगे तो प्लस का सिक्स, और इस तरह से ये चलता जाएगा। ये Sequence बन जाएगी हमारे पास। Sequence आप नोटिस करो, पहली बात तो कोई रिपीट नहीं कर रहा, तो रिपीट नहीं कर रहा तो वो वाला केस तो खत्म हो गया, फाइनाइट रेंज सेट होने वाला, तो जिसमें जो रिपीट कर रहा होता है उसको हम limit point बोल देते हैं, वो केस तो खत्म। रिपीट नहीं कर रहा लेकिन इस रेंज सेट में सारे अलग अलग ही हैं, तो इसका कोई limit point आ सकता है क्या? इसका कोई limit point नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा, ध्यान से समझो। माइनस वन के बाद माइनस थ्री, माइनस थ्री के बाद माइनस फाइव, थोड़ा सा आप ऑब्जर्व करो ये बना करके, ये अपने पास जीरो है, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, इस तरह से चलेंगे। Minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, इस तरह से चलेंगे। तो देखो सबसे पहले तो माइनस वन आ रहा है, उसके बाद माइनस थ्री आ रहा है, उसके बाद माइनस फाइव आ रहा है, और ये इतने गैप में बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे। कोई एक वैल्यू ऐसे नहीं मिलेगी जिसके आसपास इनफाइनाइट वैल्यूज मिल जाएं, ये केवल बढ़ते जाएंगे इस तरफ माइनस इनफाइनाइट की तरफ। और अगर इधर की बात करें टू फोर सिक्स, तो ये रहा टू, ये रहा फोर, यहाँ आएगा कहीं सिक्स, ये भी सेम इतने गैप के साथ बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे, कोई एक पर्टिकुलर पॉइंट ऐसा नहीं मिलेगा जिसके नेबरहुड में इनफाइनाइट वैल्यूज मिल जाए। तो जब भी इस तरह से वैल्यूज होती हैं डिस्क्रीट फॉर्मेट में, टुकड़ों में, और जो अनबाउंडेड जाती है उसमें कभी limit point नहीं मिल सकता। वो तो इसमें इसलिए मिल गया क्योंकि ये बाउंडेड थी, ये भी इनफाइनाइट सेट ही है, लेकिन ये बाउंडेड है, बाउंडेड है, यहां से यहां तक ही जाएगा मैक्सिमम, माइनस वन भी शायद नहीं हो रहा है, यहां से यहां तक ही जा रहा है, सॉरी इतना ही है इसका सेट, बाउंडेड है, बाउंडेड है और रिपीट भी नहीं हो रहा, तो डेफिनेटली limit point मिलेगा उस केस में b w theorem के अकॉर्डिंग। ठीक है, चलिए, तो इसका limit point नहीं है, नो limit point लिख दो यहाँ पर, मैं लिख देता हूँ। ऐसा हो सकता है कि limit point नहीं निकले, तो नो limit point. मैंने तो रैंडम कुछ एग्जांपल्स लिए हैं ताकि अपने को क्लियर हो जाए कि कैसे निकाल सकते हैं और कैसे कभी-कभी नहीं भी निकलेगा, है ना। तो नो limit point. Sixth example देखो, पहला ये सीधा Sequence ही बना के दे रखी है, एनथ टर्म नहीं दे रखा बाकियों की तरह, सीधा Sequence बनाई हुई है, रैंडम Sequence है कोई, zero then one then two then three then four, increase कर रहा है, लेकिन अब four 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 हमेशा के लिए फोर हो गया, आगे डॉट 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 कर दिया, तो आगे के सारी टर्म्स फोर हो गई। इसका मतलब इसका रेंज सेट फाइनाइट हो गया। ध्यान से समझो, रेंज सेट फाइनाइट हो गया ना, zero one two three four, बस पांच ही टर्म्स आई इसकी रेंज सेट में। तो रेंज सेट फाइनाइट तभी होता है जब कोई ना कोई रिपीट कर जाता होता है इनफाइनाइट टाइम्स, और जो रिपीट कर रहा होता है इनफाइनाइट टाइम्स वही हमारा limit point हो जाता है, क्योंकि उसके नेबरहुड में ऑटोमेटिकली इनफाइनाइट वैल्यूज हो गई ना, वही रिपीट कर करके इनफाइनाइट बार आ रहा है तो नेबरहुड में इनफाइनाइट बार हो गया वो। तो इसका मतलब इसका limit point क्या आएगा, फोर इज limit point, इसका limit point फोर हो गया हमारे पास में। ठीक है, नेक्स्ट सेवेंथ वाला, इसमें एनथ टर्म लिया हुआ है last digit of seven to the power n, seven to the power n का लास्ट डिजिट। इसका मतलब ये है जैसे आप सेवन की पावर वन निकालोगे तो वो तो सेवन ही आता है, सेवन की पावर टू निकालोगे तो वो फोर्टी नाइन आता है, सेवन की पावर थ्री निकालोगे तो थ्री फोर्टी थ्री आता है वो, सेवन की पावर फोर निकालोगे तो मुझे नहीं पता क्या आता है, लेकिन अपने को केवल लास्ट डिजिट से मतलब है। तो इसकी लास्ट डिजिट तो सात ही है, इसकी नौ है, इसकी तीन है, इसकी क्या आएगी, इसकी वो आएगी जब हम इसको सात से मल्टीप्लाई कर देंगे तो सात को तीन से मल्टीप्लाई करोगे तो एक आएगा लास्ट में। तो हमें सिर्फ लास्ट से मतलब है, यहां वन आएगा, इधर कुछ भी आए उससे मतलब नहीं है अपने को। तो आप अगर इसको ऑब्जर्व करोगे सेवन की पावर फाइव करोगे तो रिपीट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ वन आ गया, वन को फिर से सेवन से मल्टीप्लाई करोगे तो यही Sequence रिपीट हो जाएगा, seven then nine then five then one, seven की पावर सिक्स, सेवन की पावर सेवन, सेवन की पावर एट। आप चेक करके देख लेना, लास्ट डिजिट यही आएंगे इनकी, शुरू में कुछ भी आ रहा हो कुछ मतलब नहीं है, अपने को सिर्फ किससे मतलब है, last digit of seven to the power n. तो अगर सेवेंथ वाले को हम Sequence फॉर्म में बनाना चाहें तो ए वन का मतलब है last digit of seven to the power one which is seven. A two का मतलब है last digit of seven to the power two which is nine. A three का मतलब हो जाएगा last digit of seven to the power three which is three, और ऐसे ही last digit of seven to the power four which is one and seven to the power five, repeat seven nine three one, seven nine three one. हर बार ये रिपीट होते जाएंगे, आप लास्ट डिजिट निकालते जाओ, भले आप ऑब्जर्व करोगे कि यही चारों वैल्यूज रिपीट होंगी इनफाइनाइट मैनी टाइम्स। तो इसका मतलब सात भी इनफाइनाइट बार रिपीट हो रहे हैं, नौ भी, तीन भी और एक भी। जो जो इनफाइनाइट बार रिपीट हो रहे हैं वो सभी limit point माने जाते हैं, क्योंकि इसका रेंज सेट फाइनाइट आ गया सेवन नाइन थ्री वन। तो जो इनफाइनाइट बार रिपीट हो रहा है वो limit point है। तो इसका limit points कौन कौन से होंगे, limit point नहीं है इसके लिए, इसके लिए limit points हैं कौन कौन से, सेवन नाइन थ्री वन, ये चार limit point आ गए इसके लिए, ठीक है। ये सेवेंथ वाला कंप्लीट। एट्थ नाइन्थ टेंथ तीन और बचे हैं, देखिए मिटाता हूं पहले मैं इसको। देखिए एट्थ वाला है, मैंने बाकी सब हटा दिया है जो काम का नहीं था। A n is equal to four मिलेगा अगर एन वन या फिर प्राइम हो तो। A n is equal to n मिलेगा अगर उसके अलावा कुछ भी हो तो। मैं एक बार बनाता हूं इसको और बेटर क्लैरिटी आएगी। एन की वैल्यू वन रखी तो एन की वैल्यू वन हो तो क्या आंसर आएगा, फोर मिलेगा। एन की वैल्यू टू हो, टू प्राइम है तो फिर से क्या मिलेगा, फोर मिलेगा। एन की वैल्यू थ्री हो, वो भी प्राइम है तो क्या मिलेगा, फोर मिलेगा। एन की वैल्यू फोर हो तो वो प्राइम नहीं है, कुछ और है, उस केस में एन ही मिलता है, तो फोर के केस में फोर ही मिल जाएगा। एन की वैल्यू फाइव हो तो फिर से प्राइम है तो फोर ही मिलेगा। एन की वैल्यू सिक्स आपने रखी तो ए सिक्स ना वन है ना प्राइम है तो उस केस में एन ही मिलता है, मतलब सिक्स मिलेगा, फाइनली चेंज हो गया। एन की वैल्यू सेवन रखी तो प्राइम है, अगेन फोर मिलेगा। एन की वैल्यू एट रखी तो यहां से एट ही मिलेगा। बस प्राइम के केस में फोर रखना है, बाकी सब नॉर्मल नंबरिंग चलेगी। नाइन प्राइम नहीं है तो नाइन रहने दो, टेन प्राइम नहीं है तो टेन रहने दो, इलेवन प्राइम है तो उसकी जगह फोर आ जाएगा। इस तरह से चल रहा है मतलब Sequence हमारा। तो आप नोटिस करोगे कि फोर रिपीट होएगा केवल, और कोई रिपीट नहीं होगा इतनी बार, केवल फोर रिपीट होगा इनफाइनाइट टाइम्स, क्योंकि प्राइम इनफाइनाइट है तो इनफाइनाइट टाइम्स रिपीट होगा वो, जब जब प्राइम आएगा वो रिपीट होता जाएगा। तो एक limit point तो हमें मिल ही गया फोर, बाकी कोई नहीं मिल रहा, लेकिन एक limit point हमें मिल जाएगा इजीली। तो यहां पर क्या आएगा, इसका limit point, इसका limit point एक है, एक नहीं सॉरी फोर है, मतलब एक limit point आ रहा है जिसकी वैल्यू फोर है, ठीक है। तो इस तरह से हम इसको कर सकते हैं। तो इसको इस तरह से ब्रेक करके कंप्लीट Sequence के फॉर्म में लिखने में काफी कंफर्टेबल हो जाता है पहचानने में कि क्या limit point आने वाला है, क्या नहीं आने वाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे यहां पर देखें आप, minus one minus one by n अगर एन ऑड है तो, और one plus one by n अगर एन इवन है तो। देखते हैं एक बार इसको कैसे डील कर सकते हैं। मैं यहाँ बनाता हूँ एक बार इसको। पहले तो ऑड, ऑड पे ये आ गया, इवन ये आ गया one plus one by two, three रखा तो minus one minus one by three, four रखा तो one plus one by four, five रखा तो minus one minus one by five, six रखा तो one plus one by six. इस तरह से इवन ऑड के केस में चलता जाएगा। ये चेक करते हैं क्या बन रहा है, है ना। यहां पर आप ऑब्जर्व करोगे, वैसे तो ये साफ साफ लिखा हुआ ही है, वन अपॉन वन को सिंपल वन लिख देता हूँ बस मैं। इसको आप थोड़ा सा ऑब्जर्व करोगे ना, आधा आधा करके, अभी थोड़ी देर पहले जो अपन ने एक क्वेश्चन किया था उस पैटर्न का ही क्वेश्चन आ गया है, थोड़ा सा ऑब्जर्व करने की जरूरत है बस। देखिए ध्यान से, नंबर लाइन में बना ही देता हूँ मैं, उसी में ऑब्जर्वेशन रखेंगे हम अपना जो भी है, ठीक है। तो ये हम माइनस टू भी हमें दिख रहा है तो माइनस टू से ही शुरुआत करते हैं, minus two, minus one, zero, one और टू। अब चेक करते हैं, देखो पहले ऑड पे माइनस वाला को डील कर लेते हैं। ये तो माइनस टू आ रहा है, माइनस वन माइनस वन यहां से शुरू हो रहा है, उसके बाद minus one minus one by three इधर आ रहा है लगभग। आप नोटिस करोगे इसके पास बढ़ता जाएगा, minus one minus one by five और पास आ गया, minus one minus one by seven, मतलब माइनस वन में बहुत कम चीज और माइनस में जुड़ रही है, तो वन माइनस वन के एकदम पास आता चला जाएगा और माइनस वन के नेबरहुड में इनफाइनाइट पॉइंट्स मिल जाएंगे, क्योंकि minus one minus one by infinite उसके आने की टेंडेंसी है, पहुंचेगा नहीं इनफाइनाइट हालांकि, लेकिन आने की टेंडेंसी है। तो आने की टेंडेंसी कहां तक पहुंची, minus one minus zero, that means minus one at the end, end goal minus one है, ये माइनस वाली चीज होगा, माइनस वाली टर्म्स का। तो इनफाइनाइट तक पहुंचते पहुंचते यहां पर मतलब इनफाइनाइट वैल्यूज कलेक्ट हो जाएंगी इसके नेबरहुड में माइनस वन के। तो माइनस वन तो सौ परसेंट बात है कि इसका limit point आएगा ही आएगा। आगे बढ़ते हैं, आगे अगर देखें तो one plus one by two, one plus one by two यहां कहीं होगा, three by two, one plus one by four वो यहां कहीं होगा, one plus one by six यहीं पर कहीं। एंड गोल क्या है, one plus one by infinity, that means one plus zero, इसका एंड गोल है, मतलब अल्टीमेटली ये वन से बड़ा नहीं हो सकता कभी भी। तो ये घूम फिर करके यहां पर इनफाइनाइट वैल्यूज आएंगी इसके नेबरहुड में, तो वन भी इसका limit point आएगा। तो आप यहां नोटिस करो तो ये माइनस माइनस टू से माइनस वन के बीच में मिल रहा है, या फिर वन से लेके one by one plus one by two के बीच में मिल रहा है पूरा का पूरा Sequence हमें। तो यहाँ पर माइनस वन के नेबरहुड में इन्फिनाइट वैल्यूज मिल रही हैं और वन के भी नेबरहुड में इन्फिनाइट वैल्यूज मिल रही हैं, इसलिए दो limit points आएंगे। कौन कौन से? इसके दो limit points कौन से हुए? One and minus one, both are limit points for this sequence. तो ये बहुत ही खास खास सीक्वेंसेस हैं, अगर आप इनको ऑब्जर्व करते हो ढंग से तो मेरे ख्याल से सभी सीक्वेंसेस के आप limit points निकाल पाओगे। चलिए टेंथ नंबर देखते हैं। A n is equal to twelve, nth term twelve है, एन पे डिपेंडेंट ही नहीं है, दैट मींस कांस्टेंट Sequence है ये। आप अगर इसको बनाते हो तो ये इस तरह की बनेगी, ट्वेल्व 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 ट्वेल्व, ये बनती जाएगी, क्योंकि एन की वैल्यू वन रखोगे तो भी ट्वेल्व, टू रखोगे तो भी ट्वेल्व, थ्री रखोगे तो भी ट्वेल्व, हमेशा ट्वेल्व। तो इसका मतलब कांस्टेंट Sequence है, ट्वेल्व ही रिपीट होती जा रही है इनफाइनाइट मैनी टाइम्स। तो इसका मतलब इसका limit point कौन सा आएगा? Twelve is limit point for this sequence. One limit point exist कर रहा है इसका। यहाँ टू limit points आए थे, यहाँ पर भी एक limit point आया था, और हमने देखा कुछ सीक्वेंसेस ऐसी भी हो सकती हैं जिसमें limit point ना भी आए। तो ये हमने दस एग्जाम्पल्स कर लिए हैं। मेरे ख्याल से अब आपको limit point में दिक्कत नहीं आनी चाहिए, और अगर आपको limit point में दिक्कत नहीं आ रही तो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग जो limit of sequence most important topic discuss करने वाले हैं उसमें आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगी, ये मेरी गारंटी है। तो आप लोग इसको ध्यान से करें, शांति से, और ऑब्जर्वेशन लें इस तरह के सीक्वेंसेस की। कोई डाउट आए तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, या फिर WhatsApp number दे रखा है उसमें भी मैसेज कर सकते हो। आपको ये वीडियो कैसा लगा ये भी कमेंट करके जरूर बताएं। आपके कमेंट से और नए नए वीडियोस को बनाने का मोटिवेशन मिलता है। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.